हेलो फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा Dermiford Cream के बारे में, जो कि लिफोर्ड कंपनी का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। तो नज़र डालते हैं इसके जर्नी कॉम्बिनेशन पर कि किस कॉम्बिनेशन से मिलकर, किस मिश्रण से मिलकर ये क्रीम बनी हुई है। तो सबसे पहले देखते हैं इसमें कीटोकोनाजोल दिया गया है, एंटीफंगल, नियोमाइसिन है, एंटीबायोटिक और आइडोक्लोर हाइड्रोक्सीक्विनोलोन और साथ ही टोलनाफ्टेट, क्लोबेटासोल। तो ये सब पांच का कॉम्बिनेशन दिया गया है, पांच दवाओं के मिश्रण से मिलकर के जो ये क्रीम बनाई गई है। तो अब बात करते हैं क्या काम क्या रहता है, क्या दिक्कतें रहती हैं जब हम इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, या फिर जो है फार्मासिस्ट या डॉक्टर्स हमें ये दवाई कब लगाने के लिए प्रेस्क्राइब करते हैं, कब लगाने के लिए बताते हैं। तो अगर आपको जो है स्किन से संबंधित समस्याएं हैं, जैसे कि दांत, खाज, खुजली, दाने, मुहासे, इस प्रकार की अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, या फिर जो है गर्मियों में अक्सर क्या होता है कि जो अंडर आर्म्स हैं या फिर जो है जो नाजुक अंग है उनके आसपास में जो है कट सी जाती है, त्वचा स्किन कट जाती है, फट जाती है, तो वहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा खुजली होने लगती है, इचिंग होती है। तो उस कंडीशन में, उस प्रकार की दिक्कतों में इस क्रीम को प्रेस्क्राइब किया जाता है, या फिर जो है डॉक्टर लोग इसको बताते हैं कि आप ये क्रीम यूज़ करिए तो आपकी ये समस्या सॉल्व हो जाएगी। तो साथ ही जैसे कि मौसम चेंज होता है तो उस टाइम पर जो है अक्सर सावन के मौसम में क्या होता है कि दाने निकलने लगते हैं, चाहे चेहरे पर हो या शरीर में कहीं पर भी, या फिर बहुत ज़्यादा खुजली होने लगती है, तो उस कंडीशन में इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्किन एलर्जी में भी इसका उपयोग होता है। अगर स्किन एलर्जी है, स्किन लाल हो जाती है, त्वचा लाल लाल हो जाती है, साथ ही जो है इसके साथ साथ खुजली भी होने लगती है, तो उस कंडीशन में आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओवरऑल कह सकते हैं कि अगर आपको दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, गजकर्ण, इस प्रकार की अगर आपको प्रॉब्लम है, इस प्रकार की अगर आपको दिक्कत है, चाहे वो रिंग बर्म हो, किसी भी प्रकार के जो है अगर छल्ले टाइप का जो स्किन में बन जाता है, दांत टाइप का बन जाता है, तो उसमें भी जो है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये लिफोर्ड कंपनी का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और नाइन्टी नाइन रुपीज़ की एमआरपी में आपको निन्यानवे रुपये की कीमत में आपको आसानी से आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर से आपको ये प्रोवाइड हो जाएगी, मिल जाएगी। तो ये पंद्रह ग्राम का पैक है और लिफोर्ड कंपनी का है। तो इसको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्लेटफॉर्म से आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इसको यूज कैसे करना है। इसको आप जो है जहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम है तो उसको उस स्थान को आप हल्के से गर्म पानी से उसको पहले धुल साफ कर लें और कपड़े से सुखा लें। उसके बाद में इस क्रीम को आप दो से तीन बार दिन में अप्लाई करें तो क्या होगा कि आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा, बहुत जल्दी ही आराम हो जाएगा। तो अब बात अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इस बॉक्स की, किस प्रकार से इस बॉक्स के अंदर ये क्रीम निकलती है। तो ये जो है इस प्रकार से ये क्रीम आपको आपके जब इस बॉक्स को आप ओपन करेंगे तो इस प्रकार से ये प्यारी सी पैकिंग इस बॉक्स के अंदर आपको निकलेगी। तो इस प्रकार से आप इसको पहचान सकते हैं कि ओरिजिनल है।
तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं साइड इफेक्ट की। साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं इस क्रीम को लगाने के बाद में। अगर आपको इस क्रीम को इस्तेमाल करने के बाद में बहुत ज़्यादा इचिंग होने लगती है, खुजली होने लगती है, या फिर स्किन बहुत ज़्यादा लाल हो जाती है, रेडनेस आ जाती है स्किन पे, तो आपको क्या करना है कि इस क्रीम को नहीं यूज़ करना है। प्रायः साइड इफेक्ट होते नहीं हैं, लेकिन कभी-कभी किसी-किसी को हो सकते हैं। तो और बात यह है कि अगर इस प्रकार के साइड इफेक्ट अगर आपको होते भी हैं तो ये धीरे-धीरे करके स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं, कोई ज़्यादा डरने या घबराने की कोई बात नहीं रहती है इस क्रीम को इस्तेमाल करने के बाद में। तो दोस्तों, यही था आज का हमारा वीडियो। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।